गरूर पुराण के अनुसार भगवान कृष्ण के द्वारा बताया गया है कि जिस प्रकार से जीवित लोगों को भोजन के आवशकता होती है उसी प्रकार से भूत प्रेत भी भोजन करते हैं उसमें बताया गया है कि प्रेत उनी लोगों के घर में भोजन करते है जिनके घर में गलत कारे किये जाते है प्रेत ऐसी वस्तू को अपना निवाला बनाते है जिनकी निंदा की जाती है गरुडपराण में बताया गया है कि जिन मनुशों के घर में गलत कारे किये जाते है या फिर जिन लोगों के अंदर खराब आदते होती है प्रेत ऐसे लोगों के घरों में डालते है अपना डेरा तो आए जानते हैं कि वो कौन से गलत कारे और बुरी आदते हैं इसलिए घर में ताजा खाना बनाए और खाए और अगर बचे तो उसे किसी को तान कर देना चाहिए। घर में थूकना भी अशुम माना जाता है, माना जाता है कि भूत प्रेत इन सब गंदी चीजों के प्रती शिक्र ही आकरशित होते हैं और ऐसे घरों में नकारात्मक शक्तिया अधिक सक्रिय हो जाती हैं। माना जाता है कि ऐसे घरों में प्रेत आकर भोजन करते हैं और ऐसे घरों का वातारण पूरी तरह से खराब हो जाता है। ऐसे घरों से मा लक्षमी दूर रहना ही पसंद करती है। गरों पुराण में यह भी पताया गया है कि जिस घर में दान, उपवास और पूजापाट जैसे धार्मिक कारे ना होते हुए भी घरों में भूत प्रेत अपना वास डालते हैं। जिस घरों की महिलाए देर तक सोती है या फिर बुजूर्गों का अपमान करती है। उन घरों की तरफ प्रेत आकशित होने लगते हैं। लोग बिना सनान और पूजापाट की भोजन कर लेते हैं। उन घरों से देवी देवतर चले जाते हैं। और वहां पर प्रेत आकर रहने लगते हैं। आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी पसंद देया होगी।